Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। हाल्विंग को 9 दिन शेष है। 9 दिन शेष होते हुए bitcoin per day high liquidation यहाँ पर दिखा रहा है। बिटकॉइन हाई लिक्विडिटी के साथ कभी 66,000 डॉलर पर आ जाता है, कभी 72,000 डॉलर पर पहुँच जाता है। यानी कि बिटकॉइन में इन्वेस्टमेंट और एग्जिट दोनों ही एक साथ चल रहा है और यहाँ पर बड़े करेक्शन ये इशारा कर रहे हैं कि बिटकॉइन में एक बड़ी रैली आफ्टर हाल्विंग देखने को मिलेगी और वही कारण है कि बिटकॉइन में हाई लिक्विडेशन, लिक्विडेशन यहाँ पर दिख रहा है। और यही कारण है कि अगर आप देखेंगे तो पर दिन, हर दिन में मतलब लगभग 4 से पाँच हज़ार डॉलर का गेम खेला जा रहा है। जहाँ पर कल अगर आप देखेंगे बिटकॉइन एक ही दिन के अंदर अंदर छाछठ हज़ार डॉलर भी रहता है, सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर भी रहता है और सेवेंटी टू थाउजेंड डॉलर पहुंच जाता है। फिर आप देखेंगे 24 घंटे भी नहीं होते वापस सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर पर मार्केट आ जाता है। तो यही गेम अगर आप देखें तो Shiba Inu में भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि Shiba Inu जो अगला टारगेट है वो 1 Cent की पिक्चर का है और आपको अगर नहीं दिख रही है तो मैं बता दूं Shiba Inu में 1 Cent की जो पिक्चर है, 1 Cent तक Shiba Inu का प्राइस पहुंचना वो दिख रहा है, क्योंकि ये महीना कहीं ना कहीं Shiba Inu के लिए 0.01 डॉलर यानी कि 1 Cent तक का महीना साबित हो सकता है और यहाँ से मार्केट एक हाई डेटे के साथ आगे की तरफ मूव कर सकता है, क्योंकि आफ्टर हाल्विंग मार्केट में बड़े बूस्ट देखने को मिलेंगे, बड़े प्लेयर्स यहाँ पर हाई लिक्विडेशन के साथ मैदान में उतरेंगे और यही कारण है कि बड़ी बाइंग यहाँ पर शिबा, अल्टकॉइन और पूरे तरीके से बिटकॉइन सहित सभी क्रिप्टो मार्केट में पूरे में देखने को मिल सकती है। एंड तक वीडियो वॉच करना, एक डायरेक्शन मिलेगा यहाँ से, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नए यूज़र है और, और शिबा के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट्स में ज़रूर लिखा करें। देखिए btc को लेकर काफ़ी एक्सपर्ट है जो अलग-अलग ओपिनियन दे रहे हैं। अभी हाल ही में एक बड़े एक्सपर्ट जिन्होंने 2 लाख डॉलर का btc का पंप बताया है कि आगामी दिनों में, अब ये समय सीमा उन्होंने थोड़ी दी है, लेकिन आगामी दिनों में btc 2 लाख डॉलर तक का हिट मार सकती है आफ्टर हाल्विंग। ये एक तरीके से बहुत बड़ी बात हो सकती है, क्योंकि btc के लिए 2 लाख डॉलर का प्राइस जंपिंग Shiba Inu और अल्टकॉइन सीजन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। ऐसे में कहा जा रहा है कि आफ्टर हाल्विंग बिटकॉइन 75,000 डॉलर का जो लेवल है उसे पार करेगा, एक बैरियर यहाँ पर तोड़ेगा और उसके बाद एक बड़ी रैली यहाँ पर देखने को मिलेगी।
और यही कारण है कि आने वाले समय में Shiba Inu भी उसी लेवल के साथ आगे जाएगा। अगर आज की कंडीशन में हम बात करें तो Shiba Inu में इन्वेस्टमेंट की एक नई लहर आई है, क्योंकि आज की कंडीशन में जो शिबेरियम है, इसका जो ब्लॉकचेन है लेयर टू स्टेकिंग सॉल्यूशन, उस पर देखें तो जितने भी नए यूज़र हैं वो ज़्यादातर शिबा में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और शिबा शिबेरियम पर वो पहली बार आ रहे हैं, शिबा पर भी पहली बार आ रहे हैं और यही कारण है कि वो काफ़ी हद तक शिबा को पसंद कर रहे हैं। और वैसे भी अगर उन लोगों के लिए 2021 एक पिक्चर की तरह है जिसने लोगों को मिलीनियर बनाया है, तो ये भी एक बड़ा कारण, बड़ा रीज़न है जो मीम टोकन में पैसा लगवा रहा है, खासकर शिबा, डोज कॉइन और इस टाइप के नए कॉइन जो मीम टोकन अभी उभरे हैं, इनमें पैसा लगवा रहा है और इसी कारण से मार्केट पंप करने की दिशा में आगे जा रहा है। हाल ही में अगर आज की कंडीशन देखें तो आज 10 अप्रैल है और आज है सीपीआई डेटा की डेट, यानी कि आज सीपीआई डेटा आ जाएगा और कई महीनों से ये रेगुलर बेस पर बढ़ रहा है, तो इस बार उम्मीद कही जा रही है कि ये घटे थोड़ा सा और ये भी कहीं ना कहीं गेम चेंजर साबित हो सकता है btc के लिए। और फिर btc में आप वही लिक्विडेशन देखेंगे जिसमें 72,000 डॉलर के करीब btc फिर पहुंचता है। यहाँ पर अगर आप देखें तो बी टू btc में काफ़ी पैसा आ रहा है, लेकिन 72,000 डॉलर के करीब पहुंचने पर ये जो व्हील्स है ना, ये अपना खेला खेलती है, प्राइस को 72,000, 71,000 डॉलर से नीचे ले आती है। और इसी कारण से बेचारे जो छोटे इन्वेस्टर है जो बिटकॉइन में पैसा लगाना चाह रहे हैं वो यहाँ पर मुकी खा रहे हैं, क्योंकि इस लेवल पर, इस लेवल पर ये व्हील्स एक्टिव होती है, प्राइस को 66, 68,000 डॉलर के करीब लाती है और अपना गेम खिलाकर फिर बेच देती है। लेकिन ये ज़्यादा दिनों तक गेम चलेगा नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा 9 दिन और खेल खेल लो, उसके बाद मार्केट में एक बड़े करेक्शन के साथ ऊपर की दिशा में एक बड़ी रैली देखने को मिलेगी जो Shiba Inu को एक नए लेवल पर लेके यहाँ से जा सकती है। अगर हम बात करें कि महीने का कैंडल, तो अगर आज की कंडीशन में देखें तो Shiba Inu ने हाल ही में जो डेढ़ परसेंट की रैली दिखाई थी उसमें दो बड़ी-बड़ी कैंडल ने ही पूरा गेम कर दिया था। आप देखें तो एक कैंडल ये ग्रीन, एक कैंडल ये ग्रीन, हालांकि ये यहाँ तक गई थी फिर यहाँ पर रुकी, लेकिन अगर देख ले आप तो इन दो महीने के अंदर अंदर पूरा गेम खेल लिया गया था और यहीं से पूरा गेम निकल कर आ गया था। और यही कारण है कि वापस यही चीज़ें यहाँ पर हो रही है और आगामी दिनों में इसका रिज़ल्ट आपको Shiba Inu में देखने को मिलेगा। वही अगर हम डेवलपमेंट्स की बात करें तो शिबा में डेवलपमेंट्स काफ़ी हद तक सिचुएट सिचुएट हो चुके हैं, सेचुएट हो चुके हैं। और अगर आज की कंडीशन में देखें तो शिबा के पास डेवलपमेंट की एक बहार है, जिसमें पुराने इन्वेस्टर जो 2021 से ही शिबा के साथ लॉयल है, उसके बाद अगर हम देखें तो नए इन्वेस्टर, इन दोनों का ही शिबा के ऊपर बिलीव बढ़ा है। अगर कम्युनिटी स्ट्रॉन्ग होती है ना तो उस कॉइन के साथ जब बुल रन स्टार्ट होता है ना तो काफ़ी चीज़ें जुड़ जाती है। और यही कारण है कि Shiba Inu को एक Cent तक ले जाने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहेगा और इसीलिए इनको शिबा आर्मी कहा जाता है, क्योंकि डेवलपमेंट प्लान होने की वजह से जो पुराने इन्वेस्टर हैं ना वो भी शिबा के ऊपर बिलीव कर रहे हैं आज की टाइम में, और जो नए इन्वेस्टर आ रहे हैं वो भी शिबा के ऊपर बिलीव कर रहे हैं डेवलपमेंट के कारण। लूसी एंड कुसामा दोनों ही अगर रेगुलर बेस पर ट्वीट जारी करते हैं टीम के कम्युनिटी के लिए तो वो भी एक बहुत बड़ी बात होती है। और टीम का इस टाइप से कम्युनिटी के साथ जुड़े रहना, इंगेज रहना बताता है कि उस टीम और उस कॉइन का फ्यूचर। और आगामी दिनों में शिबा को लेकर काफ़ी एक्सपर्ट अपना अपना ओपिनियन दे चुके हैं, जिसमें एक Cent तक और एक रुपये तक, दस रुपये तक Shiba Inu की प्राइस हिट होते हुए आप देख पाओगे, क्योंकि आफ्टर हाल्विंग ये 12 से 18 महीने का बुल रन चलता है और 12 से 18 महीने के इस बुल रन में कई अल्ट कॉइन की किस्मत बदल जाती है। तो नए अल्ट कॉइन तो यहाँ पर अपना राह दिखाएंगे सही, और पुराने अल्ट कॉइन जैसे कि लाइक शिबा, डोज और फ्लोकी और बहुत सारे जो टॉप 20, टॉप 50 में आते हैं कॉइन, वो भी असली अपना असर दिखा सकते हैं। तो ये जो बड़ा सीज़न चलेगा ना बुल रन का, इसमें सभी कॉइन ग्रोथ कर सकते हैं। और अगर एक बार एक किसी कॉइन को लह मिल जाती है, यानी कि एक राह मिल जाती है, तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आता है। और यही कारण है कि शिबा इसमें सबसे आगे रह सकता है, क्योंकि मीम टोकन में सबसे आगे है ये। दूसरी बात कि अगर हम लॉन्ग टर्म के पॉइंट व्यू से सोचें तो भले ही पेप और फ्लोकी और ये आगे निकल गए थे, लेकिन अगर बिलीव के हिसाब से देखें और एक सिक्योरिटी के हिसाब से देखें तो शिबा को ये प्रेफर करेंगे। और आने वाले समय में जो इन्वेस्टमेंट अगर पेप और जो फ्लोकी है इनका जो इन्वेस्टमेंट है अगर ये थोड़े भी डाउन होने लगे तो इनका इन्वेस्टमेंट निकल कर सीधे शिबा में शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि शिबा एक लॉन्ग टर्म के पॉइंट व्यू से एक लंबी रेस, काफ़ी ग्रोथ पोटेंशियल आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर 70% ऐसे यूज़र है, हाल ही में जो रैली आई थी ना 300% की, उसमें एक डेटा मालूम पड़ा है कि यहाँ पर ऐसे इन्वेस्टर है 70% जो लॉन्ग टर्म के लिए शिबा को होल्ड करे हुए हैं। ये भी एक कारण है कि वो 25 तक का शिबा का वेट करेंगे, उसके बाद ही कुछ डिसीजन यहाँ पर ले सकते हैं। लेकिन तब तक अगर हम देखें तो शिबा एक लंबी रेस के साथ आगे की तरफ निकल सकता है।
और अल्ट कॉइन सीजन में Shiba Inu बड़ी ग्रोथ के साथ निकल सकता है, जो बड़े हिट मार सकता है। पूरा दारोमदार बिटकॉइन के ऊपर है कि बिटकॉइन किस टाइप से परफॉर्मेंस करता है। हालांकि 12 से 18 महीने में 1.5 लाख डॉलर का btc का हिट मारने का जो एक्सपर्ट लोग बता रहे हैं वो महीना भी यहीं से शुरू होता है, क्योंकि हाल्विंग के बाद से ही बिटकॉइन में वो ग्रोथ दिख जाएगी और जो रैली आना है वो आ चुकी है। क्योंकि अगर आप देखेंगे लॉन्ग टर्म रैली जो है उसकी शुरुआत जो 300% की रैली थी वहीं से शुरू हो चुकी है। मार्केट ने करेक्शन लिया लेकिन मार्केट बाउंस बैक करेगा और इसी रैली को बड़ी रैली में कन्वर्ट करेगा। लेकिन जो भी होगा पूरे तरीके से इन्वेस्टरों के लिए चांदी ही चांदी है, बल्ले ही बल्ले है। पूरी पिक्चर आपके सामने क्लियर है फ्यूचर की और प्रेजेंट की। I hope video enjoy किया होगा। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नहीं किया है तो जुड़ जाना Shiba Inu को लेकर ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए। I hope video enjoy किया होगा। नमस्कार।